गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा था दो टॉपिक के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन के बारे में और नेटवर्किंग फंडामेंटल के बारे में। अब हम इसका तीसरी टॉप टॉपिक इंस्टेंट मैसेजिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है? Using of instant messaging and chat with the help of Gtalk so let's start. एक बार हम पहुँच जाते हैं, उसके बाद चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। ये आ गया हमारा page, topic third. Topic third है आपका instant messaging. Instant messaging I M is a real time text based communication system similar to chat application with some differences. Instant messaging क्या है? ये real time based communication system है। रियल टाइम बेस्ड का मतलब कि आपने यहाँ पर कुछ टाइप किया और चंद सेकंडों में, यानी कि उसी समय आपका मैसेज दूसरे साइड तक पहुँच गया। सिमिलर टू चैट एप्लीकेशन, इसको आप चैट एप्लीकेशन के साथ भी जोड़ सकते हैं, यानी कि ये चैट एप्लीकेशन जो आप यूज करते हैं, मैसेंजर यूज करते हैं, उसके अलावा व्हाट्सअप यूज करते हैं, ये तो ये चैट एप्लीकेशन के तरह ही काम करता है विथ सम डिफरेंसेस, बस उसमें कुछ डिफरेंसेस होते हैं। I M uses share software among its participation. I am क्या करता है, शेयर सॉफ्टवेयर यूज करता है। शेयर सॉफ्टवेयर का मतलब कि अगर आप जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं दूसरे साइट पर भी वही सॉफ्टवेयर होना चाहिए। जैसे कि अगर आप व्हाट्सअप यूज कर रहे हैं तो दूसरी साइट भी उस मैसेज को पहुंचने के लिए दूसरी साइट भी व्हाट्सअप का इंस्टॉल होना नेसेसरी है। It is done over network sometime internet. ये ज़्यादातर आपके नेटवर्क पर होता है और कभी-कभी इंटरनेट का भी यूज किया जाता है। तो कभी-कभी क्या, ज़्यादातर जो आपके चैट एप्लीकेशंस है वो इंटरनेट पर ही काम करते हैं।
It provide advance mode of communication that include audio, video, file transfer facility etcetera. तो ये आपका कम्युनिकेशन मोड का, एडवांस मोड का यूज किया जाता है इसमें, जिसमें आप ऑडियो वीडियो के साथ फाइल ट्रांसफ़र की फैसिलिटी भी आपको मिलती है। I M allows communication amongst non user, buddy list, friend list, while chat application sometimes allow anonymous users as well. तो इसमें कहा रहा है कि आप क्या कर सकते हैं, आप जिन लोगों को जानते हैं उसके साथ कम्युनिकेशन कर सकते हैं, अपने साथियों के साथ क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं, फ्रेंड के साथ कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप जिसको नहीं जानते हैं उसको भी अपना फ्रेंड्स बनाकर उसके साथ बातें कर सकते हैं। तो फेसबुक ऐसा माध्यम है, अगर आपका, आप उसको नहीं जानते हैं, किसी लोग को नहीं जानते हैं, तो उस फेसबुक पर आप क्या कर सकते हैं, किसी को रिक्वेस्ट भेजकर अगर वो आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेता है तो आप उसके साथ बातें कर सकते हैं। आप उसको पूरी तरह नहीं जानते हैं, पूरी तरह के बिल्कुल नहीं जानते हैं, फिर भी आप क्या कर सकते हैं, उसके एक्सेप्ट करने पर आप उससे चैट कर सकते हैं। A user need a valid messaging account to use an instant messaging software. Here are some of the main features of instant messaging software. The instant messaging use करने के लिए आपके पास एक वैलिड अकाउंट होना ज़रूरी है। यानी कि अगर आप कोई भी चैट एप्लीकेशन लीजिए या इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर लीजिए, उसमें आपको अकाउंट बनाना होता है। जैसे कि अगर आप व्हाट्सएप इंस्टॉल कर रहे हैं तो उसमें आपको नंबर डालना होता है, आपका नाम डालना होता है। अगर आप फेसबुक अकाउंट बना रहे हैं तो उसमें पूरी डिटेल आपको डालनी होती है, ईमेल डालना होता है, फ़ोन नंबर डालना होता है, नेम डालना होता है, ठीक है। उसके अलावा और भी आपने बाकी चीज़ें भी आप डाल सकते हैं उसमें। तो इंस्टेंट मैसेजिंग के क्या-क्या फीचर है? Text message can be sent to multiple person at a time. एक समय पर आप मल्टीपल पर्सन को मैसेज को सेंड कर सकते हैं। सेकेंड है ऑडियो और वीडियो कॉलिंग। आप ऑडियो अपना रिकॉर्ड करके भी सेंड कर सकते हैं या फिर कॉल से बात भी कर सकते हैं, वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं। थर्ड है audio and video conferencing among more than two participant. आप ऑडियो या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा एक या दो लोगों, दो लोगों से अधिक भी एक साथ बात कर सकते हैं। यहाँ पर वीडियो कॉलिंग और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में यही अंतर है।
आप वीडियो कॉलिंग में एक ही लोग के साथ वीडियो कॉल से बात कर सकते हैं और कॉन्फ्रेंसिंग में आप मोर देन टू पार्टिसिपेंट से एक साथ बात कर सकते हैं। इसके अलावा history of message for future reference reference आप जो भी बातें कर रहे हैं उसके एक हिस्ट्री रख सकते हैं, बैकअप रख सकते हैं ताकि आपको कभी फ्यूचर में काम पड़ सकता है। ट्रांसफ़र ऑफ फाइल, आप फाइल का ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आजकल तो ज़्यादातर चीज़ें जो है व्हाट्सएप पर शेयर की जा रही है, वीडियो शेयर किया जा रहा है, ऑडियो शेयर किया जा रहा है, पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंट पीडीएफ फाइल शेयर किया जा रहा है तो आप फाइल भी शेयर कर सकते हैं। अनाउंसमेंट, कोई अगर ज़रूरी न्यूज़ है वो भी आप पहुंचा सकते हैं। किसी प्रकार का अनाउंसमेंट करना है कि इस दिन ये चीज़ें होने वाली है या ये चीज़ें दुनिया में घट रही है, ये सारी चीज़ें अनाउंसमेंट आप व्हाट्सएप से भी कर सकते हैं या इंस्टेंट messaging के किसी भी सॉफ्टवेयर से कर सकते हैं। सिक्योर कम्युनिकेशन, यानी कि अगर इसमें जो भी आप बातें करते हैं, जो भी कम्युनिकेशन होता है वो सारे सिक्योर्ड होते हैं। To use the feature of audio and video conferencing you need microphones, handset, speaker and web camera. अगर आप ऑडियो या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको माइक्रोफोन्स का यूज करना होता है या फिर हेडसेट का भी यूज कर सकते हैं, स्पीकर या वेब कैमरा भी यूज किया जाता है। Instant messaging software. IM is now immensely popular and it is available to the internet user in various form. I M S, I M जो है वो इमेंस पॉपुलर यानी बहुत पॉपुलर हो चुका है और available to the internet, internet पर आपके अवेलेबल है वेरियस फॉर्म में। तो यूजर्स का मतलब क्या? यूजर्स का मतलब जो इस सॉफ्टवेयर का यूज करेगा उसको यूजर्स बोलते हैं। Some of those forms are follow. तो इंस्टेंट मैसेज का messaging का लगभग सभी लोग आजकल यूज कर रहे हैं। एक बच्चा भी उसका मतलब व्हाट्सअप और फेसबुक चलाना जानता है। हम लोग का जब समय था तो मोबाइल भी बहुत मोबाइल दिखने को ही नहीं मिलता था, मतलब मोबाइल हो तो था लेकिन बड़े लोगों के पास होता था, वो भी कीपैड वाला, उसमें ऊपर छोटा सा टावर लगा रहता था एंटीना के लिए, ठीक है। तो वो मोबाइल आते थे हम लोग के ज़माने में। जब हम लोग बहुत बड़े हो गए उसके बाद मोबाइल पॉपुलर हुआ, लेकिन आज के ज़माने में तो ये इंस्टेंट messaging सॉफ्टवेयर का यूज करना ये बच्चों की बात हो चुकी है। फिर भी चलिए इसके बारे में बात करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जिसके द्वारा आप इंस्टेंट messaging कर सकते हैं। इंस्टेंट का मतलब तुरंत, ठीक है, तुरंत मैसेज कर सकते हैं और दूसरी साइड पर वो रिसीव भी हो जाती है। तो सबसे पहले आता है ईमेल मैसेंजर।
This is among most popular IM services. Lot of lots of email platform are offering IM features along with address book custom status facilities. Yahoo Messenger is one of this class. तो ईमेल मैसेंजर, ईमेल ज़्यादातर लोग जानते होंगे कि ईमेल से हम लोग क्या कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, यानी कोई प्रोफेशनल यूज के लिए हम लोग ईमेल करते हैं, कोई कोई लेटर लिखना होता है प्रोफेशनल वर्क के लिए, तब हम लोग ईमेल यूज करते हैं। लेकिन नहीं, ईमेल से आप मैसेंजर, ईमेल मैसेंजर भी है जिससे आप चैटिंग भी कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पता होगा तो। वो कैसे होता है मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन एक बार सभी पॉइंट पर हम बात कर लें। Social media messenger, Facebook Messenger is extremely famous IM platform in today date while providing live messaging tools and bots to provide customized feature. Video audio calling facility are also available in it. तो फेसबुक मैसेंजर सभी लोग चलाना जानते हैं और ये सभी लोग को पता है कि ये सबसे ज़्यादा यूज करने वाला मैसेंजर सॉफ्टवेयर है आज की डेट में, और ये आपको लाइव चैटिंग भी प्रोवाइड करता है और उस, उसके अलावा आप वीडियो कॉल से भी बात भी कर सकते हैं, ठीक है। ऑडियो वीडियो कॉलिंग भी फैसिलिटी आपको ये प्रोवाइड करती है। Instant video messaging app Skype is the most popular in this category to provide audio video based IM feature. Skype भी आपका पॉपुलर एक सॉफ्टवेयर है जिसके द्वारा आप क्या कर सकते हैं, वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। तो स्काइप ज़्यादातर आपके कंप्यूटर्स में यूज किए जाते हैं, ठीक है। It is compatible with Office 365, made it very usable among people in the professional classes. तो जैसा कि मैंने बताया, स्काइप का ज़्यादातर Computer पर यूज किया जाता है, तो मीटिंग वगैरह के लिए जो वीडियो से बातें होती है वो ज़्यादातर उसमें स्काइप यूज किए जाते हैं। उसके बाद है cross platform IM for smartphone. तो ये तो बात हुई कि आप मैसेंजर या ईमेल Computer पर आप ज़्यादातर यूज किए जाते हैं, स्काइप भी ज़्यादातर यूज किए जाते हैं। ऐसा ऐसी बात नहीं है, स्मार्टफोन पर भी बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर आ चुके हैं जिससे आप चैटिंग कर सकते हैं, उससे आप सभी लोग वाकिफ़ है। IM apps for smartphone are quite popular nowadays. IM apps जो है अब स्मार्टफोन पर भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। पॉपुलर क्या हो चुके हैं, ज़्यादातर Computer पर जो हम लोग यूज करते हैं सॉफ्टवेयर चैटिंग के लिए, उससे कहीं अधिक स्मार्टफोन पर चैटिंग के लिए आपका यूज किया जाता है इन सॉफ्टवेयर्स का। WhatsApp has set a record in it acceptability. तो व्हाट्सअप के बारे में सभी जानते हैं, व्हाट्सअप एक जब से ये सॉफ्टवेयर आया है ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ है स्मार्टफोन पर चैटिंग के लिए। Hangout is also quite well known. तो हैंग आउट के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि हैंग आउट को आजकल गूगल मीट भी बोलते हैं। गूगल मीट को ही पहले हैंग आउट बोला जाता है, ठीक है, जिससे कि आजकल आप लोग की लाइव क्लासेज हो रही है। इसी के वजह से हम लोग आजकल टीचर्स आपको लाइव क्लासेस प्रोवाइड कर पा रहे हैं। Very often such smartphone based I M apps are having cross platform nature. तो बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर है जो आपको I am apps की सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। I am मतलब इंस्टेंट मैसेजिंग के फीचर्स आपको प्रोवाइड कर रही है स्मार्टफोन पर भी। How to create an instant messaging account, तो ये सभी को पता है कि कैसे हम इंस्टेंट मैसेजिंग अकाउंट यानी कि चैटिंग पर क्या है, अगर चैटिंग ऐप्स है तो उस पर कैसे एक अकाउंट बना सकते हैं। अगर Computer पर अगर फेसबुक बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक ईमेल होना बहुत ज़रूरी है। व्हाट्सएप पर बना रहे हैं तो व्हाट्सएप के लिए नंबर ही आपके लिए काफ़ी है। लेकिन यहाँ पर किसी और सॉफ्टवेयर की बात की गई है, तो कौन सी सॉफ्टवेयर की बात की गई है? गूगल टॉक के बारे में, ठीक है। Google Talk is a popular instant messaging services service developed by Google I N C, मतलब इनको इनको incorporate, Google incorporate that facilitate, uh, that facilitate communication through text, voice and video. इसके द्वारा आप uh, बात कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं टेक्स्ट के द्वारा, वॉइस के द्वारा और वीडियो के द्वारा भी। जो बाकी इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर है सिमिलर ये आपका जी टॉक भी काम करता है। G Talk can be downloaded for free and install in computer और mobile phones. You need a Gmail account to use G Talk. तो जी टॉक आप Computer पर या मोबाइल पर दोनों पर यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक जीमेल अकाउंट बस आपको चाहिए। Gtalk can be access through a browser after signing into the Gmail account. Gmail पर आप ब्राउज़र से भी एक्सेस कर सकते हैं, बस आपको जी टॉक ओपन करना है और जीमेल से साइन इन करना है। Launching Google Talk, Google Talk को हम कैसे ओपन करेंगे? तो double click the Google icon, G Talk icon on the desktop, या फिर क्या करेंगे, स्टार्ट पर जाएंगे, ऑल प्रोग्राम पर जाएंगे, जी टॉक पर जाएंगे और जी टॉक पर क्लिक करेंगे। इस तरह हम जी टॉक को ओपन कर सकते हैं, कर सकते हैं। ठीक है, जी टॉक को ओपन करेंगे तो ऐसा हमारा एक विंडो दिखेगा, यहाँ पे लिखा रहेगा गूगल टॉक। इसको हम एक बार अपने Computer पर परफॉर्म कर कर भी देखेंगे। उससे पहले मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि ईमेल के द्वारा हम कैसे चैट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं एक बार ओपन करता हूँ।
वेट अ मिनट, एक बार मैं एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। हम्म, वही, मेरा जीमेल ओपन ही नहीं हो पा रहा है। Wait a minute, it's opening now. Okay, आप देख सकते हैं ये हमारा गूगल मेल ओपन हो चुका है। मैं दिखाता हूँ कि आप कहाँ से चैट कर सकते हैं इसमें, ठीक है। ये रहा, ये रहा आपका चैट का ऑप्शन, ठीक है। एक बार ये पूरा ओपन हो जाए फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये आ गया चैट का ऑप्शन। अब यहाँ पर आप जिससे भी चैट करना चाहते हैं आप प्लस पर क्लिक करेंगे और वहाँ पर उसका ईमेल डालेंगे। अगर ईमेल आपको नहीं पता है तो वो जिस नंबर से ईमेल बनाया है आप उसका नेम डालेंगे, ठीक है। तो हाँ, आप ग्रुप भी इसमें बना सकते हैं।
नेबर, ठीक है। तो ये एक मेरा आ, मेरा ही ईमेल है। तो मैं क्या करूँगा, दूसरा मेरा एक मेल है, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा जैसे आप नॉर्मली मैसेंजर में बात करते हैं, सिमिलर आप यहाँ पर बात कर सकते हैं। लिखेंगे हेलो, तो मैसेज आपका सेंड हो जाएगा और कब सेंड हुआ ये भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ से वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, दूसरे लोगों से बात भी कर सकते हैं, न्यू क्रिएट आप ग्रुप भी बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप इसको सेटिंग में जा सकते हैं, यहाँ से कट कर सकते हैं। वो सारे मैसेंजर पर जो काम करते हैं आप सिमिलर ईमेल से भी बात कर सकते हैं, ओके। चलिए।